नमस्कार friends, welcome to my channel. मैं आपकी होस्ट mamta मलिक। आज आपके लिए जो रेसिपी लेके आई हूँ वो सबको बहुत पसंद आएगी, जो कि है पनीर टिक्का, जो कि होटल्स में जाके खाते हैं बच्चे, रेस्टोरेंट में चले जाते हैं वहाँ जाके खाते हैं, जबकि आपको मैं घर में बनाना सिखाऊंगी और बड़े आसान तरीके से बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। पनीर टिक्का बनाने के लिए हमने लिया है आधा किलो पनीर लिया है और आधा किलो पनीर को हमने टुकड़ों में काट लिया है। और पनीर वही लीजिएगा जो कि टूटे ना। और उसके बाद हमने लिया है चार चम्मच लिए दही, जो कि हमने लिया है मदर डेयरी की दही ली है, जो कि चार चम्मच ली है, जबकि एक कटोरी हो गई है दही की। और सब्जियों में हमने लिया है एक प्याज लिया है और पीली शिमला मिर्च ली है, हरी शिमला मिर्च ली है और लाल शिमला मिर्च ली है। और हमने एक टमाटर भी काट के रखा है। और सैलड के लिए हमने पानी में काट के पहले ही प्याज डाल दिए हैं, क्योंकि प्याज बहुत कड़वे होते हैं, फिर खाए नहीं जाते हैं। इसको हम पानी से निकाल के फिर हम इसकी सलाद बनाएंगे। मसालों में हमने लिया है नमक लिया है और हमने देगी मिर्च ली है और हमने चाट मसाला लिया है और हमने हल्दी ली है और ये हमने गरम मसाला लिया है और थोड़ी सी अजवाइन ली है। दो चम्मच हमने बेसन लिए हैं और एक चम्मच हमने कसूरी मेथी ली है और आधी कटोरी हमने सरसों का तेल लिया है और हमने काला नमक लिया है। काला नमक ज़रूर डालना, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और हमने नींबू का रस लिया है और अदरक लहसुन की पेस्ट ली है और हमने देसी घी लिया है, चाहे आप बटर भी ले सकते हो, देसी घी भी ले सकते हो। और हरा धनिया भी लिया है। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। अब सबसे पहले हमने जो दो चम्मच बेसन लिए थे उसको हम हल्का सा ड्राई करेंगे, जिससे इसकी नमी निकल जाएगी। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब हमारा बस बेसन ड्राई हो गया है। अब इसे बाउल में शिफ्ट करेंगे। बेसन हमने बाउल में शिफ्ट कर लिया है। अब इसके अंदर हम दही मिक्स करेंगे, एक कटोरी दही। सबसे पहले हम इसके अंदर अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे, एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। अब इसके अंदर हम एक नींबू ऐड करेंगे, जो कि हमने रस निकाल के रखा हुआ था। अब इसके अंदर हम थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड करेंगे। इसको हल्के से मसल के डालना, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसके अंदर हम आधा चम्मच अजवाइन का हाथ से मसल कर डालेंगे।
हम लोग मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच हम लेंगे नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं। और एक चम्मच हम लोग देगी मिर्च का डालेंगे, जिससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच हल्दी का डालेंगे। एक चम्मच अब गरम मसाला डालेंगे। अब एक चम्मच हम चाट मसाला भी डालेंगे और एक चम्मच हम लोग काला नमक भी डालेंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। अब आधी कटोरी हम मस्टर्ड का ऑयल को गरम कर लेंगे। जब तक थोड़ा सा अच्छे से गर्म होगा तब बंद करना गैस। अब हमारा मस्टर्ड ऑयल गर्म हो गया है, अब हम गैस बंद कर देंगे। अब हमारा मस्टर्ड ऑयल गर्म हो गया, अब इसे हम इसी मसाले में डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए अब हमारा मसाला कितना अच्छा तैयार हो गया है। इसमें सिर्फ देगी मिर्च डाली है और कितना अच्छा कलर आ गया है। और इसके अंदर फूड कलर बिल्कुल इस्तेमाल ना किया कीजिए, क्योंकि सेहत के लिए बहुत हानिकारक होता है। जो मार्केट वाले होते हैं वो तो कलर डालते ही डालते हैं, मगर हम लोग इसमें कलर नहीं डाला, सिर्फ देगी मिर्च ही डाली है। इससे इसका कलर कितना अच्छा हो गया है। और अब इसके अंदर हम सब्जियां भी ऐड करेंगे। फ्रेंड्स अब इसके अंदर हम थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड करेंगे। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे और अब इसके अंदर प्याज डाल देंगे। और इसके अंदर थोड़ा मसाला एक बार चेक कर लीजिएगा कि नमक नमक कोई कम है तो डाल लीजिएगा, क्योंकि फिर जब पनीर डल जाता है ना तो फिर पनीर टूटने का डर रहता है। अब इसके अंदर हम शिमला मिर्च भी डाल देंगे और अब इसके अंदर लाल शिमला मिर्च भी डालेंगे और अब इसके अंदर थोड़ी पीली शिमला मिर्च भी डालेंगे। कलरफुल हो जाती है तो बच्चे बड़े खुश होके खाते हैं। ऊपर नीचे करके अच्छे से हिला देंगे कि जिससे इसका मसाला ऊपर नीचे अच्छे से चढ़ जाए सब्जियों में। हम टमाटर भी डालेंगे, इसके अंदर टमाटर भी ऐड कर दिए हमने। इसके अंदर पनीर डाल देंगे, जो हमने पनीर काट के रखा था टुकड़ों में अच्छे से, वो काट देंगे और हाथ से अच्छे से उसको ऊपर नीचे मसाला चढ़ाएंगे। क्योंकि आराम से करना, क्योंकि पनीर टूटना नहीं चाहिए। उस पर अच्छे से मसाला हाथ से ही चढ़ेगा। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे मसाला हो जाना चाहिए।
तो फ्रेंड्स देखिए हमारा मसाला कितना अच्छा तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर हम लोग 10-15 मिनट के लिए इसको हम छोड़ेंगे, जिससे इसका मसाला और अच्छे से इसके ऊपर चढ़ जाएगा और उसके बाद फिर हम लोग इसको बनाएंगे। फ्रेंड्स देखिए हमारा मसाला बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इसे सीख पे लगाएंगे। हम लोग एक टमाटर लगाएंगे जो कि पनीर को सपोर्ट देगा। अब प्याज लगाएंगे। अब शिमला मिर्च लगाएंगे। और फिर एक पनीर की लाल वाली, और अब एक पनीर की डोर लगाएंगे। अब एक प्याज की लगा के आगे हम एक और टमाटर लगाएंगे जो कि इसको सपोर्ट देगा। अब इसी तरह हम दूसरी भी तैयार करेंगे। फ्रेंड्स देखिए हमने सीख पे लगा लिया, देखो कितनी अच्छी लग रहा है हमारा पनीर टिक्का, बिल्कुल बाजारी स्टाइल में लग रहा है। फ्रेंड्स अब इसे हम गैस पर सेकते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारा जो पनीर टिक्का है बिल्कुल तंदूर की तरह ही हो रहा है। देखो कैसे कैसे अच्छा लग रहा है, बिल्कुल तंदूर स्टाइल में हो जाएगा। थोड़ा टाइम लगता है मगर अच्छे से हो जाएगा। अब फ्रेंड्स हम दूसरी वाली भी सीख को इसी तरह करेंगे।
फ्रेंड्स, हमारी ये रेडी हो गई है। अब इसके ऊपर हम देसी घी थोड़ा सा लगाएंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। और एक बार फिर दोबारा इसको हम लोग गैस पे दोबारा करेंगे तो और अच्छा टेस्ट आ जाएगा। फ्रेंड्स, हमने जो इसके ऊपर देसी घी लगाया था इसको हम दोबारा से एक बार फिर फ्राई करेंगे, वो करेंगे, सेकेंगे इसको दोबारा से, क्योंकि जो इसके ऊपर हमने देसी घी लगाया ना तो इसका टेस्ट और अच्छा आ जाएगा। अब हमारा पनीर टिक्का रेडी हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी पनीर टिक्के की रेसिपी कैसी लगी है? अगर आपको अच्छी लगी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं और मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। Thank you.